सो हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब? स्वागत है आपका साइंटिफिक टेक्निकल ट्रिक के एक नए एपिसोड में। सो, इस वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आप लोगों को एक बात बता देना चाहता हूं कि आज इस चैनल पे हमने पूरे 100 वीडियोस कंप्लीट कर लिए हैं। So thank you so much. अभी आप लोगों से दो रिक्वेस्ट है। एक तो यार इस चैनल पे 20,000 सब्सक्राइबर करवा दो यार, थोड़ा ही दूर है, करवा दो। और दूसरी चीज़, हम लोग लेके आए हैं VLOG CHANNEL, तो उसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। चैनल का नाम है द हिडन प्लेसेस। आइडिया इसमें हमने काफ़ी यूनिक यूज़ किया है, तो मुझे पता है कि आप लोगों को ये आइडिया ज़रूर पसंद आएगा। तो आप जाके इस चैनल पे ज़रूर विजिट करो और आपको बहुत ही यूनिक कंटेंट मिलने वाला है, तो उस चैनल को भी सब्सक्राइब कर लो। तो अभी आते हैं back to the topic. So guys, मैं लेके आया हूँ एक ऐसा इंस्ट्रूमेंट, एक ऐसा टूल जो कि आप लोगों के लिए एंटरटेनमेंट पर्पस के लिए तो होगा ही होगा, लेकिन ये आपकी mentalhealth के लिए बहुत ही सही चीज़ है। So I am presenting you the singing bowl. So guys, जब मैंने पहली बार इस चीज़ को यूज़ किया, इस चीज़ को फील किया, तो मुझे ऐसा लगा कि मेरे दिमाग की नसें जो बहुत ही ज़्यादा टाइम से बंद थी वो खुल गई हैं। सच्ची इसको यूज़ करने के बाद आप लोगों को भी बहुत ही अच्छा फील होने वाला है। तो अभी मैं सबसे पहले क्या करूँगा, आपको दिखाऊंगा कि ये किस तरह से काम करता है, और उसके बाद हम देखेंगे इसके पीछे की साइंस, और उसके बाद मैं आपको बताऊंगा कि आपको इसे सही तरह से किस तरह से यूज़ करना है। और इसके बेनिफिट्स आप इंटरनेट पे देख सकते हो, गूगल पे देख सकते हो, आप वहाँ पे सर्च कीजिए benefits of resonance bowl, singing bowl, जो भी लिखिए, लोगों ने बहुत बहुत थीसिस इसके ऊपर लिखी हुई हैं। तो ये किस तरह से आपकी बॉडी के ऊपर इम्पैक्ट करता है, तो आप वहाँ पे जाके देख सकते हो। तो सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ कि ये काम किस तरह से करता है और इसकी जो वाइब्रेशन है वो आपको किस तरह से आपके दिमाग पे इम्पैक्ट करती हैं। सो गाइस, आपको एक काम करना है कि जब मैं आपको बोलूँगा कि आंखें बंद करके इसकी एनर्जी को फील करो, तो आप 5-10 मिनट के लिए इसकी जो आवाज़ होगी, जो इसकी साउंड वेव्स होंगी, उसको फील करने की कोशिश करना। आप लोग समझ जाओगे कि मैं किस बारे में बात कर रहा हूँ। तो अभी मैं इसको शुरू करूँगा। अभी इसको मैं यहाँ पे लगा देता हूँ, ये मैंने यहाँ पे इसको लगा दिया है, और अभी मैं इसको घुमाना शुरू करूँगा। तो धीरे-धीरे क्या होगा, इसमें आवाज़ प्रोड्यूस होना शुरू होगी। गाइज, अभी आप आंखें बंद करके इसकी एनर्जी को फील करना, ठीक है।
गाइज मैंने इसे छोड़ भी दिया है और आप देख सकते हो मेरे तो आवाज़ मतलब एकदम शांत हो गया दिमाग मेरा। मेरे तो आवाज़ भी जिस जोश के साथ मैं पहले बोल रहा था ना, अभी तो एकदम काम हो गया, दिमाग एकदम डाउन हो गया, एकदम शांत। सो गाइस ये जो चीज़ है ना, ये चीज़ आपके दिमाग को बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट करती है। अगर आपके दिमाग में बहुत ज़्यादा टेंशन है ना, वैसे भी कोविड के टाइम पे किसे टेंशन नहीं है, तो ये चीज़ मेरे हिसाब से आपको बहुत ज़्यादा हेल्प कर सकती है। सो, अभी बात करते हैं इसके पीछे की साइंस के बारे में। तो गाइज़ ये चीज़ काम करती है resonance के ऊपर। तो resonance क्या होती है वो आपको पहले समझना पड़ेगा। कोई भी चीज़ है उसकी एक अपनी फ्रीक्वेंसी होती है जिसे कहा जाता है नेचुरल फ्रीक्वेंसी, जो कि इस बाउल की भी है, ये आप देख सकते हो। वैसे ही अगर आप एग्जाम्पल लोगे तो हमारी जो छत होती है उसकी भी एक नेचुरल फ्रीक्वेंसी होती है, ठीक है। तो अगर उसके ऊपर कोई भी एक ज़्यादा वेट वाला आदमी या फिर कम वेट वाला आदमी, जैसे मान लो 80 से 90 किलो का आदमी छत पे जाके जंप करता है बार बार, तो आप लोग अगर आप उसके बगल में भी खड़े हो तो आपको एक वाइब्रेशन महसूस होगी। और ये जो आदमी ये जो फोर्स वाइब्रेशन दे रहा है इसे कहते हैं फोर्स्ड फ्रीक्वेंसी। तो ये फ्रीक्वेंसी जब नेचुरल फ्रीक्वेंसी के साथ मैच होती है तब वहाँ पे वाइब्रेशन क्रिएट होती है और यही होता है resonance. लेकिन resonance का एक सबसे जो वर्स्ट पार्ट आप जिसे कह सकते हो वो होता है कि अगर फोर्स्ड वाइब्रेशन, फोर्स्ड फ्रीक्वेंसी अगर नेचुरल फ्रीक्वेंसी के साथ मैच कर गई, इक्वल हो गई, अगर ये दोनों इक्वल हो जाती हैं तो वो चीज़ के डैमेज होने का बहुत ज़्यादा खतरा बढ़ जाता है। ये क्रिटिकल स्टेज होती है और अगर उससे ज़्यादा फ्रीक्वेंसी बढ़ गई तो वो पक्का ही डैमेज हो जाएगी। तो ये चीज़ कंप्लीटली काम करती है resonance के ऊपर। और अभी बात करते हैं कि अगर आप इस चीज़ को ख़रीदते हो तो आपको इसे यूज़ कैसे करना है, क्योंकि किसी भी चीज़ का यूज़ करने का तरीका सबसे पहले पता होना चाहिए, तभी उसका जो इफेक्ट होता है वो आपको मिल पाता है। तो इसे यूज़ करने का जो तरीका है वो ये है कि आपको इसे अपने हथेली पे रखना है, इसे इस तरह से ग्रिप नहीं बनाना है, इसे इस तरह से हथेली पे रखना है ताकि आप इसकी जो वाइब्रेशंस हैं उसे महसूस कर सको। उसके बाद ये जो इसका मैलेट है इसको इसके एज पे लगाना है, ठीक है, इसके एज पे इस तरह से लगाना है और आपका प्रेशर इस नीचे वाले हिस्से में होना चाहिए जो यहाँ पे टच होगा। तो आपको अभी इसे इस तरह से सिर्फ घुमाना है, इस पे इसको कोई बजाने की ज़रूरत नहीं है। इस तरह से घुमाओगे तो धीरे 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 पाँच दस सेकंड के बाद आपको ये साउंड मिलेगी। और इस चीज़ को जब आप एंड करते हो तो आपको इस तरह से इसे छोड़ना है, ऐसे एकदम से नहीं छोड़ना, इस तरह से छोड़ोगे तो आपको इसकी जो वाइब्रेशन है उसको आप फील कर पाओगे पूरा। तो अगर आपको ये चीज़ अच्छी लगी है तो आप इसे खरीद सकते हो। मैंने जहाँ से खरीदा, मैंने इसे अमेज़न से खरीदा है, तो वही लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में डाल दे रहा हूँ, आप ले सकते हो। लोकल शॉप में मिलता है तो वेरी गुड, वहाँ से भी आप ले सकते हो। सो गाइज़, आज की वीडियो उम्मीद करता हूँ कि आपको अच्छी ज़रूर लगी होगी। तो वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को कर दो लाइक, चैनल को कर दो सब्सक्राइब और घंटी बटन दबाए बिना मत जाना। तो डिस्क्रिप्शन में एक और चैनल है, VLOG CHANNEL, तो उसमें जाके विजिट ज़रूर करो। वहाँ पे भी हमने बहुत सारा यूनिक कंटेंट डाला है, तो आपको पसंद ज़रूर आएगा, तो आप उसे भी देखो और उस चैनल को भी सब्सक्राइब करो। और यहाँ पे भी यार 20,000 सब्सक्राइबर करा दो प्लीज़। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।